असलाम अलेकम गाईज आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा कि आप बिस्नेस डिरेक्टिस का डेटा कैसे निकास रते हैं गुगल से अस्ट्रेलिया की कंट्री का तो गाईज आप इस वीडियो को एनते देखना अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगए इसको लागे शेयर करना है माई नेम इस मुहम्मद अभूकर और आप देखने हैं Skills Digital for You अस्ट्रेलिया या किसी भी कंट्री का डेटा निकालने के लिए हमको पूल भी आपके सेच करेंगे अगर इंडिया का निकालना है तो डोट आईयन आता है वैसे तो जिस साइट के अंदर डोट कोम आ रहा हो तो वो हर कंट्री की लोकेशन को अक्सेप्ट कर लेती है ठीक है ने कुछ साइट्स ऐसी भी होती है जैसे किसी का लैंड की रिवार्मेंट आगी मुझे ऐसी साइट जैंगी जिसके अंदर only.aui यानिके अस्ट्रेलिया की एक्सेंशन हो तो वह भी साइट होती है ठीक है तो गाईज चलिए चलते हैं स्क्रेंग पर जी सबसे पर लिए आपने कुगल करोम पर जाना है हम आपने स्ट्रेलिया बिजनेस डैयक्तिव डैटा पोर एस्ट्रेलिया चीओ तो वह तो वहां पर जब आप त्वर से नीचे इसको स्क्रॉल करेंगे स्क्रोल करने का बाद ये देखिए है टोप 25 अस्ट्रेलिया डिरेक्टिस तो बूस्ट योर स्यों 2022 ठीक है जिसको अप उपन करेंगे तो थो थोड़ा सा हो और स्क्रोल करेंगे तो ये देखिए फर्स्ट पे ये आ गया और उसके बाद सेकेंड बी रहने दें आप ये यफ है टोट कॉम ठीक है ये वाफ कर सकते है उसके लवहई आप कर सकते सकते यह आप अच्य है इसकी डेखिए टुमैन के अंदर.com.auren बाउन बुक कर सकते हैं यह बहुत फीमस बिजन डिएक्र जेसैं चिक है अब यह देखें yellowpage.com.au इसको भी यूज कर सकते हैं ठीक है अब ट्राइ कर सकते हैं .com.au आ रहा है यानि AU Australia ठीक है और यह भी बिल्कुल ऐसे ही है तो यह most relevant है Australia से problem को यूज कर सकते हैं यह देखें hotfrog.com.au है इसको यह व्यूज कर सकते हैं स्टार्टूकल.com.au यह आप कर सकते हैं इसके starty में au.enolbiranus.com है फिर्मेंव बसी यही memoir है यह देख सकते है स्ट्रीृट्रेकूल.ca.au अच्छा नीचे आ जाते हैं इसको यह बचिक कर सकते हैं इसकी भी IsraeiLia की है यह दे सकते हैं local search.com.au इसको दे सकते हैं dlook.com.au आजाए नीचे यह देखें आभी इसको यूज़ कर सकते हैं तो यह थी business reactories की list I hope आप वो इस वीडियों को समझ आई होगी अगर आप जानना चाहते हैं अस्ट्रेलिया का data की जो हम submissions है business submissions यह business listening कैसे की जाए तो आपने मुझे comment में message दना है इसके लिए मैं अलग से tutorial बना दूगा thanks for watching